आप देख रहे हैं यूपी नियू जर्बन पंचाइती इस समय अंबेतकर नगर जिले के तहस्चील अगबरपूर में हूँ और हमारे साथ बस्पा फ्रत्यासी सुरेश कुमार बर्मा जी है जिनके साथ इस समय जनसंपर्ग अभियान का सगन जनसंपर्ग अभियान का दोर च किया गया है आईए आपसे नगर की तमाम समस्याओं के बारे में और प्रचार के बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि किस तरीके का जनसमर्थन आम लोगों को आपको मिल ला है यूपी नुजर्बन पंचाइती में आपको बहुत-बहुत स्वागत है आप अपने प्रच चैनल को मैं अपने दिल की गहराईयों से हार्दिक स्वागत अमने बंदन करता हूं वैसे तो आप जानी रहे हैं कि हम लोगों को परचार जितनी मेहनस से हम लोग करते हैं हम लोगों को उतना दिखाया नहीं जाता हम लोगों की जमीन पर जितनी सच्चाया है अगर वो दि प्रिस में फिर से आधर्णिया बहन कुमारी मायवती जी को मुख्यमंत्री बनाने से कोई नहीं रोग सकता ये हमारी विश्वास भरोशा हम लोगों को है пыт कि यह सभी में जो प्यार इस परिवार में है वो प्यार किसी पार्टि में कहीं दिखने को नहीं दिखता हैं आज हम देखते हैं एक गौशपूर वाड में मकदूमपूर में जो हमारे गरामबासी हैं इन लोगों ने मुझे बहुत दिन से कहा कि आप मुझे एक मेटिंग का माध्यम दे दीजिए जिससे हम लोग इकठा हो करके आपके विचार को सुन सकें तो हम देते देते समय बहुत नदीग चुनावा गया लेकिन आज आप लोगों के किरपा से आपके चैनल के माध्यम से मकदूमपूर के सम्मानित प्रमाधणिये हमारे माता पिता नौजवान साथियों नन्यमुन्य बच्चों को और यहां के सभी पाइटी के सभी सक्रिय क प्रकार करता को मैं अपने दिल की गहराईयों से हारदीक स्वागत अवननन बंदन करता हूं सबसे बड़ी बात है कि यह पुर्वा हमारा कितना गरीव है आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी प्रकार की समस्चाएं आज तक नगर पालिका छेत से कहीं भी अगर एक स्टेट लाइट लगी हूँ तो हमें मगदूम नगर में बताया जाए चूंकि यह दस साल हो गया जो कि नगर के भिक्सित छेत्र में आया आज बताया बताया जाए कि नगर की जो एक सुझा होती है वह यह अभी गरामिड अंचल की तरह से दिख रहा है भाजपा की तरफ से तो बह देखे बहुत अच्छा प्रश्णाप में किया विकास जरूर कर रहे हैं जिस चीज पर विकास कर रहे हैं वह आपको दिख रहा है आप जानते हैं हमारा डवलप्मेंट हमारा डवलप्मेंट एजूकेशन से ही नहीं आफिस से नहीं सरकार से नहीं होता हमारा डवलप्में उसको हमें पूरा करने के लिए सोचना चाहिए जैसे एक पूजी पती एक पूजी पती के पास तमाम वेवस्था हैं उनके पास वकील हैं उनके पास अधिकारी हैं उनके पास ब्यापारी हैं वो दो दो पैसे कहीं से कमा सकते हैं लेकिन एक गरीब मजलुम जनता जिसके पास उद्दोग नहीं है सर्विश नहीं है कलकार खाने उस छेत्र में नहीं है तो उसे दो पैसे कैसे कमाया जाए वह डबलप्मेंट हमें चाहिए यह हमारी नगर की जंता को फिरी में रहसंद देने से अगर विकास संभव है तो ठीक है अगर आवास दिया गया फिरी मेरे अर्शन दिया गया उस पे मैं आपको अउगत कराना चाहता हूँ 36 रूपे मात्र 36 रूपे मात्र केवल उनके लगते थे वही 36 रूपे माफ किया गया और गये सिलेंडर की महागाई आप देख लिजे गये सिलेंडर की महागाई देख लिजे कितना गुणा बढ़ गई यह सरकार खुद जानती है तो देखे न सरकार के पास कहीं से इतना धन है और न समाज के पास इतना धन है इधर से लिया जाता उधर दिया जाता है लेकिन अगर तरीके से विकास किया जाएगा तब विका बहुत अच्छा मैफ है बहुत अच्छा प्लान है यहां कलकार खानों के लिए जमिन सरकार द्वारा लगवानी चाहिए हमारे विधायक जीते हैं हम लोगों के विधायक थे मंतरी थे आप जानते हैं कि बहुजन समाज पाइटी अमबेटकर नगर को तहसिल से जिला का माडल और जिने के माडल में जो विकास था आज तक कोई शरकार कभी भी किया हो तो हम लें लेकिन अगर यहां जिला बनाया तो आधड़ यहां वहंजी ने सहरी अगर में तद्डहर में रहने के लिए इनको जागरूप किया गया कि आप गावं से चल कर के यहां तक आएं तो यह रूट पलान था हमारा डबलब्मेंट का देखे सोच से हमारा डबलब्मेंट होता है जब हम गाउं से चल करके सहर में आएंगे तो सहर में सबजी भी लगाएंगे हम कुछ नई तरक्रीके की कल कारखाने खोलेंगे कुछ हद करगे उद्दोग होते हैं और जो सरकारी उद्दोग होते हैं यह जब तीनों प्यर्विंदों पर हम ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से हम बेटकर नगर के सभी गरी मजलूहों का विकास होगा जितने भी 36 वार नए नवस्रिजित गाउं जो है इसमें नगर पालिका में जोड़े गए हैं उनको लेकर आपको क्या लगता है वहां भी मूलभू समस्याओं का कितना अभाव हैं हमारी समस्य से वह गराम सभा थी और गराम सभा माडल में अभी ही है प्लान है क्या मेरा प्लान नहीं नगर पालिका अगर आप चुनाओ जीच जाते हैं जंता के सहोग से आपको अश्रवाद मिलता है तो ऐसे में क्या प्लान है हमारी समझ से गरामीड को नगर बना दिया जा और नगर तो नगर हई पहले से नगर था तमाम अध्यच उस पर काम किये Communist किये अगर गरामीड अंचल को भी कर देंगे तो पूरी आबादी इधर भी किलकार खाने उद्धूग हो जाएंगे तब साहर का माडल होगा नगर पालिका का मतलब ही है नगर सभी नगर के सभी छेत्र में उसी तरीके से विकास होना चीए जिस तरीके से सब जगाँ जिन्योत है तो आप जंता से क्या अपील करना चाहिए हमारी अपील है कि हम लोग सोच समझ करके धन को आईसी जगां लगाएंगे जिससे हर छेत्र में डवलप्मेंट हो एक छेत्र में ना हो एकांगी विकास ना हो चो मुखी विकास हो चारो तरफ बढ़े इसलिए हमारा नगर बढ़ा या गया तो हमको उसी दिशा में काम करना चाहिए जिस दिशा से हमारी शरकार नगर का विकास किया तो यह थे बस्पा प्रत्यासी सुरेश कुमार बर्मा जी इन्होंनों बताया कि चौमक्री विकास हमारी प्रात्मिक्ता पर है और हम गाउं को जो नगर पालिका में नए जोड़े गए हैं उनका कोई विकास बीते सालों में नहीं हो पाया है उनके विकास पर द्यान देंगे और वहां जो सर्वसुलब सुग्धाओं का भाव है उनको वहां विक्सित करने का प्रयास किया जाएगा यूपी नियू जर्बन पंचैती से कैमरा मैं इनवर्शिप टंडन के साथ रभी सिर्वास्तो अंबेद करने का